दोस्तो अब हम आपको बताएंगे कि कब, क्या, कहां और कैसे करना है कुछ ऐसे टोटके, कुछ ऐसे उपाए जो आपके जीवन की हर तरह की परिशानियों का समाधान कर देगा इसी कड़ी में आज हम आपको बताएंगे कि कैसे नाखुन से इनसान का नेचर पता लगाया जा सकता है शरीर का हर हिस्सा वो अंग हमारे लिए बहुत जरूरी है, चाहे वो मरा हुआ ही क्यों न हो जैसे हमारे नाखुन, शरीर विज्ञान के अनुसार हमारे नाखुन जिन केशिकाओं से मिलकर बना होता है वो मरी हुई यानि डेड सेल होती है, इसलिए नाखुन काटते हुए हमें दर्द का एसास नहीं होता नाखुन के अनुसार जानी कैसा होता है किसका स्वभाव? जिन लोगों के नाखुन छोटे होते हैं, वे चाहे कितने भी उच्छ वो सभ्य घराने में पैदा हुए हो समुद्र शास्तर के अनुसार अच्छे सुभाव के नहीं होते हैं, ऐसे व्यक्ति असब्य वो स्वार्थी होते हैं, ये अपना हिद साधने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं तेड़े और असमानिय नाखुन वाले लोगों की मानसिक्स्तिती अचानक बदल कर हिंसक हो जाती है, ऐसे लोगों से भी बचकर रहना चाहिए धब्बेदार नाखुन वाले लोगों में कहीं ना कहीं अपराधिक आदतें छुपी होती है छोटे और पीले नाखुन व्यक्ती के मकार सभाव को प्रधर्शित करते हैं जबकि गोलकार नाखुन व्यक्ती के सशक्त विचारों वो तुरंथ निर्णय लेने की शमता को बताते हैं पतले वो लंबे नाखुन वाले लोग जल्दी निर्णय नहीं ले पाते हैं और इसी प्रवरिती के कारण कई बार इन्हें नुकसान उठाना पड़ता है ऐसे लोग नशे के आदी होते हैं इनके परीजन इनके कारणामों से अक्सर परिशान रहते हैं छोटे नाखुन वो गांटदार उंगलिया हो तो ऐसे लोग अपने लाइफ पार्टनर को इशारो पर नचाते हैं हाला कि ये चरीतर के अच्छे होते हैं लेकिन इन पर पूरी तरह से विश्वास नहीं किया जा सकता कठोर नाखुन वाले व्यक्ति जगडालू प्रवरीती के साथ ही अपनी जित के पक्के होते हैं ये जो ठान लेते हैं वो करके ही दम लेते हैं चाहे वे फिर सही हो या गलत वे लोग जिनके नाखुन चोडाई से अधिक लंबाई लिये हो तो ऐसे लोग निरंतर आगे बढ़ने वाले होते हैं ये अपने जीवन में बहुत उन्नती करते हैं ये अपने करतव्यों को अच्छी तरह समझते वो इसे पूरा भी करते हैं आपकी छोटी उंगली यानि लिटल फिंगर के नाखुन पर छोटा दाग जब होने लगे तो आपको समझना चाहिए आपको धनलाब और सफलता मिलने वाली है पहली उंगली के नाखुन पर भी सफेद दाग होना अच्छा माना जाता है इसमें ये इशारा होता है कि आपको सोचे हुए काम में फाइदा मिलने वाला है अंगुटे के नाखुन पर होने वाले सफेद दाग प्यार में मिलने वाली सफलता की और इशारा करते हैं लेकिन कई बार ये सफेद दाग बदनामी का संकेत भी होता है अगर आपके हाथ की उंगली के नाखुन की जड में चंद्रमा जैसा अकार बने तो आपको अचानक धनलाब होने की भी योग बनेंगे साथ ही आपको मशीनरी से भी लाब होगा तो दोस्तों इंतजार किस बात का फटाफट अपने उंगलियों के नाखुन चेक कीजिए और देखिए की आपका नीचर आपको क्या बताता है दोस्तों उम्मेद है ये वीडियो आपके लिए लाब दायक साबित होगा इस वीडियो को लाइक कीजिए और जादा से जादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ऐसे और भी टोटकों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए महाशक्ति शाली टोटके